उसने वह वह विख्थी तो नहीं लेकिन भगवान की भी स्टेचू बन जाती लेकिन कब बनती है जब विग्रेंत चीजें ही है प्रभुपाजी ने जब वृंदावन में कृष्ण बल राम विग्रे के स्तापना करी तो प्रहुपाजी ने कर्म कांडी प्रामनों को बुलाया और कहा प्राण पतिष्ठा करिए मंत्र उचारण करिए और साथ साथ में प्रहुपाजी ने उनके एक भक्त थे जिनका नाम था आइंद्रा प्रभु तो आइंद्रा प्रभु को उन्होंने बोला कि आप क्या करो कि तो एक्चुली 99% प्राणपतिष्था श्रद्धा के उपर ही निर्वड करती है मंत्रों पर निर्वड नहीं करती है लेकिन प्रभपाजी ने वो कर्मकांडी ब्राह्मन क्यों बुला है तो उन्हें बुला क्योंकि अगर हम यह नहीं करेंगे तो जो भार की कॉमिनेटी जो क कर्मकांड को ही धर्म मानती है वो कॉमिनेटी हमें क्रिटिसाइज करेंगे कि यह लोग नए नई रिती दिवाज लेकर आएं है ना क्योंकि उनको नाम पे नाम के बल पर उतनी उन पर उतना आस्था नहीं नाम की प्रती तो प्रभपाजी ने का जो नाम भगवान हरी नाम के उच्चारण से ही विग्रह में आते हैं और अगर आप सेवा प्रॉपर नहीं करोगे तो भगवान चले भी जाएं तो हमारी प्रणपतिष्ठा दोनों तरीके से होती है भागवद विदी से भी होती है और यह जो है अपनी तंत्र मंत्र से भी होती है जिसको हम लोग अग्च्छली देखा यह तो कल्यूग में भगवान नाम से प्रकट होती है है ना हरी व्यापक सर्वत्र समाना प्रेम से प्रकट होई में जाना ने नारज जीओं कहा यत्र गायंति मत भक्ताम तिष्ठामी तत्र नारदा नारद में रहता हूं जहां मेरे बगत मेरा करते तो नहीं बोला यह तो नहीं बोला जहां पर प्रकट प्रतिष्ठाय्य होगा यह हवंण कुंड होलोगा तो भगवानने कहा हमें वहां होगा ज्यां किर्ऩन होका मेरे भक्त हो तो वैदिक विदी भी है और भागवत विदी भी लेकिन हम गौडिय वैश्णव भागवत विदी को जादा प्रमानिकता देते हैं वैदिक विदी को निंदा नहीं करते हैं वैदिक विदी का सम्मान करते हैं पर हमारा बिलीव सिस्टम भागवत विदी है कि भगवान नाम क के बल पर ही आते हैं क्योंकि हमारे पास प्रमानिक रामचेत मानस और पुरान पद्म पुरान के श्लोक है नारज जी को और शिव जी के द्वारा कहे गए तो इससे पता चलता है भगवान आएंगे तो प्रेम से आएंगे जितनी श्रद्धा से करेंगे बजन उतनी बनेगा उससे पहले वह मूर्ति है उससे पहले उसकी पूजा करेंगे तो वह पूजा तो नहीं है तो आपको इंस्टोलेशन में दूद्धधई पंचामित से अभिशेक करो किर्टन करो बड़ी जोर जोर से बड़े भाव से ये प्रभू मेरे घर आओ ये प्रभू मेरे हम मूर्ति को तो नठन लगरी ना गर्मी लगरी वह तो एक पशाण है पत्थर है कार्व करके स्टैचू मात्मगांदी की स्टैचू भी खड़ी है सुबाशन बोज की भी है इनकी भी है अपने सर्दावल्लबाई पटेल की लॉंगस्ट स्टैचू लेकिन वह विग्रह त प्रणाम कर सकते क्योंकि भगवान का सुरूप तो है भगवान की जैसा एक दिखतर आया हमको जैसे एक बार किसी राजा ने पूछा मुझा बौले तुम भगवान भगवान करते हो मूरती में फोटो में बगवान होते हैंट भगवान का है फोटो किया तो नहीव, पिता जीडि की एक थूक लगी निकालव, हैसीक देखर राजा खर्ण या करते हो मेरी पिताजी पर थुका पिताजी की फोट है ना इस विले पिटाजी की फोटो ताइज oppression की पिनेश्त मिभवान की मगवान और अवास होता हैं अट तो हम अबosh हमाट में बहुत हैं नहीं बहुत में आठ प्रकार की तरीकी बता है जिन में घर तर stray तो भगवान ने बोला शैल्या, लोही, दारुमई, सेक्या, लेकसी, लेपसी, मनुमई, मनिमई, अश्ट विधा, प्रतीमा माम, आठ प्रगार की मेरी प्रतीमा होती। तो उसमें भगवान ने शैली यानि पत्थर, लोही यानि मैटल, दारु यानि लकडी, लेप्या, यानि की ये जो होता है, मिटी, मिटी से जो लेपन करके बनाते हैं, लेखन किया, लेप्या, सेक्ति, यानि बालू, सेंड की मूर्ती, और मनोमई, की यानि मनी मनी से बनी मू कपड़े मुझे अच्छे लगते हैं आप पी नहीं बोला भगवाल कि प्लास्टर और पैरिस में अफ्तरित होंगा है ना या फिर आप कोई अधना या मैटीरियल लियाओ बनाने के लिए इसमें नहीं आएंगे क्या भगवाल तो भगवाल के कुछ वैदिक नियम भी है पर स कौनों चीज़ों को लेकर चलना पड़ा है ओके प्रभवजी थांक्ट विए अधना अधना हाँ अधना हाँ